आयोध्या में भव्य राम मंदिर का निर्मान तेजी से हो रहा है मंदिर का उद्गाटन जन्वरी 2024 में होना है इसे लेकर रामभक्त उत्साहित है तो वहीं यूपी के अलिगड की 70 साल की एक महिला ने 30 साल में ठाई करोड बार सीधा राम लिगडा लई सीधा राम से लिखी ये पुस्तक आयोध्या के रामलला के गर्व ग्रह में रखी जाएगी मैला शशी शर्वा ने बताया ये सभी पुस्तके आयोध्या से खाली आती हैं हम लोग 30 साल से महराजी से जोड़े हुए हैं उनहीं की प्रेड़ना से मैंने लिखना शुरू किया है आसपास के और भी बहुत सारे लोग ये कार्य कर रही हैं हमारे गुरु जी हैं जो जनम भूमी के अद्दक्षे हैं मैंत नेतु कोपालदास जी तो वो एक बार 30 साल पहले करीब लिगड में आयते और हम उन हुं से मिलेते हैं तो उनकी प्रेड़ना से हम ने रहासीर राम लिखना में शुरू किया किस संगम के साथ तट John मंदर के रहां मंदर बन जाए वस राम लैला। महाराजी भी भोलते हि रहते थे ते सिरी राम जी उसके बारे में, वहीammेमे से मंदिर बने मां नरा है, वहीं परिया तो बने सा चैनल लग उसके मूपि. करीब 8 ridhdois 50 करीब लख च्किक lawsuit to our ए एक कांपी में water yeah about 31 312 करीब लखती हो तो करीब महीने में तीन कांपियां हो जाती है मेरी महीने में कितनी वाँ लख लिए त Bij दो करोड से वपर गया में बुजर्ग महिला के पती कारोबारी सतीश कौर्ण ने बताया कि राम जन्म भूमी के अध्यक्ष महंत्र नित्य गोपाल दास ची ने प्रेड़ना दी जन्म भूमी के अध्यक्ष हैं उन्होंने प्रेड़ना दी कि आप भगवान राम का नाम लेजे सब वही पूरा करेंगे और आज उनी की प्रेड़ना से राम मंदिर बनने जा रहा है जिसका उत्गाटन चौरह जन्वरी से लेके 24 जन्वरी तक 24 में हैं सिता राम सिता राम कह यह जा ही विद्यरा कैराम ताही विद्य लगवग साड़ह-ाट्सूश से उपर लिख चुकी और होगी धाही करोड से ऊपर उपर कैसे यह हम लोग जाते हैं प्रतवस्च्बिस दन के लिए प्रवाश होता है तो वहाँ जमा करके आते हैं राम नम बैंक है वहां पर वह ज बतादे की ताला कारोबारी की 70 साल पतनी शशी शर्मा पिशले 30 साल में ठाई करोड बार पुस्तकों पर तीता राम लिख चुकी है इतना ही नहीं लिखने का ये सिलसिला उनका अभी भी जारी है अब तक उनकी लिखी हुई 870 पुस्तके अयुथ्या पहुच गई है पंजाब के स्री टीवी के लिए अलिगर से अर्जुन देव की रिपॉट